Hello friends, welcome to our channel Sachin Talks Canada. जैसा कि आपने देखा था कि हमने अपनी लास्ट वीडियो में आपके साथ बात करी थी IELTS के ऊपर कि IELTS का टेस्ट कैसे बुक करना है। सो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हमने कौन सी स्ट्रेटजी अपने डेली रूटीन में इनकलकेट करी थी जिससे हमारा स्कोर इम्प्रूव हुआ एंड सेम स्ट्रेटजीज आप भी अपने रूटीन में अप्लाई कर सकते हो। सो, हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात करते हैं कि IELTS में कौन-कौन से मॉड्यूल होते हैं और किस किस बेसिस पे आपको जज करा जाता है। तो मॉड्यूल्स बताइए अंजलि आपको।
सो IELTS जनरल के अंदर जनरली फोर मॉड्यूल्स होते हैं, that is reading, listening, writing and speaking. इन सब के डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया होते हैं इवैल्यूएशन के। फॉर एग्जांपल आपके राइटिंग के अंदर इवैल्यूएशन एक अलग पैरामीटर्स पे की जाती है, स्पीकिंग पे एक अलग पैरामीटर्स पे की जाती है। सो, उन्हीं पैरामीटर्स को सबसे पहले हम लोगों ने गूगल किया, रिसर्च किया कि क्या पैरामीटर्स हैं एंड स्पेसिफिकली उन पे फोकस किया। सो, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अपने रीडिंग मॉड्यूल के ऊपर कि हमने रीडिंग के लिए क्या स्ट्रैटेजी अडॉप्ट की।
सो, सबसे पहले हम बात करते हैं रीडिंग मॉड्यूल की। रीडिंग मॉड्यूल में होते हैं आपके फोर सेक्शंस एंड जैसे जैसे आप सेक्शंस में आगे बढ़ोगे, लाइक सेक्शन वन काफ़ी इजी मिलेगा आपको एंड सेक्शन टू थ्री की तरफ जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ पैसेज भी वैसे वैसे इंक्रीज होगी। सो रीडिंग की प्रैक्टिस के लिए हमने IELTS का जो हमें प्रीमियम एक्सेस मिलता है उसमें जो फोर्टी टेस्ट पेपर्स आते हैं उनसे हमने प्रैक्टिस करी थी। सो, इनका एक्सेस कब मिलता है और कैसे मिलता है इस टॉपिक पे हमने अपनी लास्ट वीडियो में बात करी थी। सो, आप हमारी लास्ट वीडियो को जाके देख सकते हो एंड उसका लिंक हम अपने आई बटन में भी डाल देंगे। सो, जो ये फोर्टी टेस्ट पेपर्स हैं ये मोर देन सफिशिएंट है रीडिंग की प्रैक्टिस के लिए। सो रीडिंग मॉड्यूल के लिए एग्जाम डेट टिप है मेरी कि जो सेक्शन फोर है उसको आप सबसे पहले अटेम्प्ट करो। सेक्शन फोर का पैसेज काफ़ी लेंदी होता है, तो अगर आप सेक्शन फोर को प्रॉपर टाइम देके अच्छे से अटेम्प्ट कर पाते हो देन आपके लिए रीडिंग मॉड्यूल में स्कोर करना काफ़ी इजी हो जाएगा, क्योंकि सेक्शन वन टू थ्री जैसा आपको पता है वो कंपेरेटिवली इजी होता है।
प्लस जो टाइम होता है वो भी सेक्शन फोर को सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है, तो आपको लास्ट में टाइम क्रंच बिल्कुल भी फील नहीं होगा, जो हमारे केस में हमें फील हुआ था, बिकॉज हम लोगों ने शायद सेक्शन वन टू थ्री को एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम दिया और हम लोगों ने ये रियलाइज़ नहीं किया कि जो सेक्शन फोर है वो सबसे ज़्यादा लेंदी है। सो, इसीलिए हम लोग ये टिप देना चाहते हैं कि आप सेक्शन फोर को सबसे पहले अटैम्प्ट करो, सो दैट अगर आपके पास लास्ट में थोड़ा कम टाइम भी मिलता है आपको फॉर सेक्शन वन और two, so you can adjust your time and actually score well.
सो अब हम नेक्स्ट मॉड्यूल की बात करते हैं, वो मॉड्यूल है लिसनिंग। सो लिसनिंग मॉड्यूल के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस ही आपका स्कोर इम्प्रूव कर सकती है। सो हमारे केस में जब हमने सैम्पल टेस्ट अटैम्प्ट करना स्टार्ट करा था, हमारा स्कोर आता था 26, 27 एंड टिल द टाइम हमने 40 टेस्ट पेपर्स जो हमें मिलते हैं, 40 टेस्ट पेपर्स अटैम्प्ट करे, तब तक हमारा स्कोर इंक्रीज होके 36, 37 हो चुका था। एंड जैसा आपको हमने बताया था कि मेरे IELTS लिसनिंग में 8.5 थे, that, that is a very good score. So listening module के लिए हमारी यही टिप है कि आप एम्पल अमाउंट ऑफ प्रैक्टिस करो।
एंड एक और चीज़ है यहाँ पर कि जब हम लोगों ने अपने लिसनिंग मॉक टेस्ट अटेम्प्ट किए थे, वहाँ पर जो क्वेश्चंस थे वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी थे apart from the easy ones. वहाँ पर जो हमारे को क्वेश्चंस थे वो fill the 2 words, 3 words इस टाइप के क्वेश्चंस भी थे, जिसके अंदर हमको काफ़ी ज़्यादा प्रॉपरली और, अ, बहुत अटेंशन से सुनना पड़ता था कि पैसेज में क्या बोल रहे हैं। Good part was that in the exam ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं आया और सिर्फ और सिर्फ वन वर्ड वाले जो क्वेश्चंस थे वो आए। सो, ये काफ़ी अच्छी चीज़ थी बिकॉज क्या होता है जब को, जब आपको वन वर्ड कैच करना होता है वो कंपैरेटिवली ईजी रहता है then 2-3 words.
सो लिसनिंग में जो आपको सबसे टफ सेक्शन लगेगा वो लगेगा मैप्स। सो आप मैप की अच्छे से प्रैक्टिस करो, मैप्स के अलावा लिसनिंग सेक्शन काफ़ी ईजी रहता है।
करेक्ट। और मैप्स के लिए आप काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जिसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे रिसोर्सेज हैं जिस पे आप जाके मैप्स को कैसे अटेम्प्ट करना है उसके टिप्स रीड कर सकते हो। हाँ, हम लोग, हम लोगों ने ई टू IELTS के जो ट्यूटोरियल्स थे उनको रेफ़र किया था। सो आई वुड सजेस्ट कि आप ऐसे और ट्यूटोरियल्स को रेफ़र कर सकते हो बिकॉज मैप्स जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स, अ, क्वेश्चन है। सो, हम लोग एक्चुअली आज ये वीडियो बनाते बनाते, अ, अपनी ग्रोसरी शॉपिंग भी करने आए हैं। सो, आप देख सकते हो कि यहाँ पे अब समर सीजन अब एंड हो रहा है एंड फॉल सीजन शुरू हो रहा है। बेसिकली फॉल सीजन ये ऑटम सीजन होता है जहाँ पे ये सारे ट्रीज आप देख सकते हो अब धीरे धीरे ग्रीन से येलो, ऑरेंज और बहुत ही ब्यूटीफुल सीनरी हो जाती है यहाँ पे within like few days. So हम आपको दिखाते रहेंगे अपने और भी लेटेस्ट वीडियोस के अंदर यहाँ पे फॉल सीजन कैसा लगता है। But now jumping back to the video topic.
So अब हम बात करते हैं सबसे कॉम्प्लेक्स मॉड्यूल की IELTS में, वो है राइटिंग। सो राइटिंग मॉड्यूल में स्कोर करना काफ़ी टफ है, उसके लिए आपको काफ़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी एज कंपैरिजन टू लिसनिंग और रीडिंग। सो राइटिंग में जो क्वेश्चन टाइप है काफ़ी डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन आते हैं, लाइक फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर्स आता है। उसके बाद आपका जो ऐसे होता है, ऐसे आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज एंड उसके अलावा प्रॉब्लम सॉल्यूशन, सो काफ़ी टाइप के आपको एसेज मिलेंगे एंड 2 और 3 टाइप्स के आपको लेटर मिलेंगे।
सो, इन लेटर्स को एंड एसेस को अटैम्प्ट करने की आप वीडियोस तो देखोगे ही, बट उसके साथ साथ आप अपने हाथ से इन लेटर्स को लिखने की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे सो एग्ज़ाम डे वाले दिन आपके माइंड में थॉट्स नहीं आ पाएंगे कि आपको कैसे लिखना है, एंड हो सकता है कि कुछ जो आपको पैटर्न है प्रॉपर, वो पैटर्न भी आपके माइंड से मिस हो जाए।
राइट। सो इसमें एक और चीज़ ये है कि सबसे पहले जो इवैल्यूएशन क्राइटेरिया होता है वो राइटिंग में काफ़ी डिफरेंट होता है। इसके अंदर आपको स्ट्रक्चर के भी मार्क्स हैं, आपको ग्रामर के भी मार्क्स हैं और आपको वर्ड लिमिट के भी मार्क्स हैं। सो आपको इन सारे क्राइटेरियाज को अपने दिमाग, बैक ऑफ द माइंड ध्यान रखना है एंड देन अटैम्प्ट करना है। And to be very honest, दो हम लोग अपने normal day to day life के अंदर इंग्लिश को काफ़ी यूज़ करते हैं, बट आई थिंक काफ़ी टाइम हो चुका है कि जब हम लोग एक फॉर्मल लेटर और मे बी एक एक प्रॉपर एसे लिखे on a generic topic. So इसके लिए आपको प्रैक्टिस ज़रूरी है, बिकॉज एग्जाम डे वाले दिन हम लोगों ने ये रियलाइज़ किया कि जो आपको एक घंटा मिलता है, that is twenty minutes for the letter and forty minutes for the essay, वो बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं है। हम लोग एकदम डॉट टाइम पे ही अपना एग्ज़ाम कंप्लीट कर पाए थे, बिकॉज क्योंकि आपको वो शायद आदत नहीं रह जाती है, अब काफ़ी टाइम हो गया है लिखे हुए चीज़ें ऐसी इतनी प्रॉपर वे में और एक इवैल्यूएशन पैटर्न को फॉलो करते हुए। So I would suggest at least आप टेन टू ट्वेल्व exams को एग्जाम्स को अटेम्प्ट करो during your preparation and properly उसको लिखो एंड प्रॉबेबली किसी और से एनालाइज या उसको इवैल्यूएट भी करवाओ।
Yes, it's a very valid suggestion कि आप लेटर या आप ऐसे लिख रहे हो दैट्स गुड, बट आपको उस लेटर या ऐसे को इवेलुएट करवाना काफ़ी ज़रूरी है। सो, मेरे केस में मैंने यही मिस्टेक करी थी कि हमने काफ़ी सारे लेटर्स लिखे बट उस लेटर्स को हमने इवेलुएट नहीं करवाया, तो हमें पता नहीं चला कि what are all our mistakes.
Correct. So ये था राइटिंग सेक्शन एंड डेफिनेटली ये सबसे ज़्यादा scoring लेवल के पर्सपेक्टिव से काफ़ी टफ टफ होता है, बिकॉज हम लोगों ने और अपने केस में भी देखा है हम लोगों ने सिक्स, सिक्स एंड हाफ ये एक जेनरिक स्कोर है। सेवन क्रॉस करना uh, मतलब काफ़ी इम्पॉसिबल टास्क होता है, but I would wish you all the best कि आप लोग हमसे बेटर प्रिपेयर करो और ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताओ कि अगर आपके सेवन अबव आते हैं and maybe you can share us the tips, share with others those tips.
So इसके अलावा जो लास्ट आपका मॉड्यूल है वो है स्पीकिंग। सो स्पीकिंग के लिए भी आपको कॉम्प्लेक्स ग्रामर यूज़ करनी है एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस यूज़ करने हैं, बट सेक्शन इतना टफ नहीं है। So just you have to do a lot of practice.
एंड उसके अलावा जैसे हम लोगों ने एक स्ट्रैटेजी अडॉप्ट की थी कि हम लोग जनरली क्या करते थे कि during our like when we used to go for walks, हम लोग अपने तीन चार टॉपिक्स पिक करते थे जिसके ऊपर अपना दो मिनट का टाइमर लगा के कंटिन्यूसली बोलते थे। बिकॉज जो आपके इवेल्युएशन क्राइटेरिया होता है फॉर स्पीकिंग, उसके अंदर फ्लुएंसी एंड नो रेपिटेशन एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। सो, अगर आप वो फ्लुएंसी मेंटेन नहीं कर पाओगे, काफ़ी ज़्यादा फंबल करोगे, तो डेफिनेटली आपकी वो scoring में से आपके वो मार्क्स कट होते जाते हैं। सो जनरली स्पीकिंग आप कई बार किसी किसी टॉपिक्स पे इतने इतने फ्लुएंट नहीं बोलते हो, सो इसलिए मेक श्योर करो कि जो भी जनरल टॉपिक्स है स्पीकिंग के, for example how where you live, about your friend, about your memorable day, ऐसे जो टॉपिक्स हैं उनको मॉक टेस्ट से एक बार रेफरेंस लेके उनके ऊपर ज़रूर प्रैक्टिस करो बोलने की, because when you are not speaking and you are just only reading those answers from others videos, you won't be able to speak on the exam day. So इसमें भी प्रैक्टिस बहुत बड़ा की फैक्टर आपके लिए प्ले करेगा।
सो, ये थी हमारी अपनी पूरी IELTS का अपना एक्सपीरियंस एंड हमारी टिप्स आप लोगों के लिए। सो, अगर आपका और कोई क्वेश्चन है IELTS से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड इसके अलावा एक और चीज़ हम लोग हम आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं कि IELTS डेफिनेटली एक टफ एग्ज़ाम है। सो, अगर आपको लगता है कि आप IELTS नहीं देना चाहते एंड आपका सोल पर्पस है कनाडा इमिग्रेशन, लाइक आप एक्सप्रेस एंट्री में अपनी फाइल लगाना चाहते हो, सो उस केस में आप CELPIP एक एग्ज़ाम है। CELPIP easy है when we compare it to IELTS because CELPIP is only for Canada, but IELTS और कंट्रीज इमिग्रेशन में भी हेल्प आउट करता है। तो कनाडा के लिए आप CELPIP दे सकते हो क्योंकि CELPIP is design only for Canada immigration.
Correct.
So अगर CELPIP से भी रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है या आपकी कोई टिप्स हैं वो आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। सो हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till the time take care and thank you for watching our videos.
Good bye.